Good evening everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Prime teams में एक बार फिर। तो गाइस कल से एक लीग स्टार्ट हो रही है, एक बहुत अच्छी लीग है, एक बहुत अच्छी टी ट्वेंटी टूर्नामेंट है जहाँ पे आप अपना इन्वेस्टमेंट जो है कर सकते हो, ठीक है। अफगानिस्तान का डोमेस्टिक टूर्नामेंट है ये। स्फकीज़ा क्रिकेट लीग 2022 का एट्थ एडिशन कल से स्टार्ट होगा। ये खेला जाएगा 18 जुलाई से 3 अगस्त के बीच। आठ टीमें आपको इसमें पार्टिसिपेट करते हुए दिख जाएगी, जिसमें Kabul Eagles, Band Army Dragons, Hind Kush Stars, Boost Defenders, Misk A Ainak Knights, MO Sharks, Pamir Zalmi और स्पिनघर टाइगर्स। ये आठ टीमें आपको इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करते हुए दिख जाएगी। पहले सात सीजन में सिर्फ छः टीमें पार्टिसिपेट करती थी इस टूर्नामेंट में। जो दो नई टीम का इंक्लूजन हुआ है उसमें एक हिंदू कुश स्टार्स हैं और दूसरी है पामीर जालमी, ठीक है। अभी सारी की सारी टीम जो है डोमेस्टिक प्लेयर से भरी पड़ी है। अब आपको अफ़गानिस्तान के क्राइसिस मालूम है, वहाँ पे अब इंटरनेशनल प्लेयर्स तो आप रिक्रूट कर नहीं सकते हो, ना आप उन्हें साइन कर सकते हो अभी, और ना वो लोग आने को रेडी होंगे। तो सारी की सारी आठ टीमों में आपको अट्ठारह अट्ठारह मेंबर के जो है स्क्वाड दिखेंगे और सारे के सारे आपको यहाँ पे डोमेस्टिक प्लेयर्स खेलते हुए दिखेंगे। तो एक एक टीम के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन, प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स, सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। लास्ट सीजन के रिकॉर्ड्स वीडियो स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखोगे आपको समझ आ जाएगा। मैच नंबर वन अपन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो भी भाई चैनल पे नया है मेक श्योर कि आप चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर दो। साथ में कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पर टैप करोगे तो पहुंच जाओगे हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर, जहां पे आपको फाइनल टीम्स, गिव अवेज, इन सब की इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है और इस टूर्नामेंट के सारे मैचेस की फाइनल टीम्स जो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, ठीक है। वापस आते हैं मैच की तरफ। तो देखो जो पहला मैच है ना वो खेला जाएगा काबुल ईगल्स वर्सेस बंदे आर्मी ड्रैगन्स के बीच। 18 जुलाई यानी कल सुबह 10 बजे आपको मैच स्टार्ट होता हुआ दिख जाएगा। काबुल इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में मैच होगा। वेदर की बात करूं तो काबुल में 22 डिग्री सेल्सियस क्लियर वेदर है। अब इस मैच पे आऊँ उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। काबुल ईगल्स जो है दो बार ये टूर्नामेंट जीत चुकी है, एक 2016 में और एक 2020 में, यानी कि डिफेंडिंग चैंपियंस है काबुल ईगल, ठीक है। उनके सामने जो खेल रही है बंदे आर्मी ड्रैगन्स अभी तक जीती नहीं है, तो उनकी बात अपन करेंगे नहीं। इसमें जो छः सीज़न हुए हैं, सात सीज़न हुए हैं, उसमें दो बार काबुल जीती है, दो बार मिस ऐनक जीती है और दो बार स्पिनघर जीती है, ठीक है। आगे चलते हैं, अपन एक काम करते हैं। सबसे पहले वेन्यू इन्फॉर्मेशन मैंने आपको निकाल के दी नहीं है काबुल इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की। बहुत समय से बंद पड़ा है, बहुत समय से कोई इंटरनेशनल मैचेस काबुल पे हुए नहीं हैं। जो डोमेस्टिक मैचेस हुए हैं उनमें two day match, four day matches ज़्यादा हुए हैं, four day five day matches, तो उनका रिकॉर्ड निकाल के कोई मतलब नहीं क्योंकि ये टूर्नामेंट टी ट्वेंटी टूर्नामेंट है, ठीक है। लेकिन जो पुराने मैचेस है वो जो सजेस्ट कर रहे हैं वो ये है कि स्पिन फ्रेंडली ट्रैक्स होते हैं अफगानिस्तान में। एज यूजुअल आपको 150 से 160 का स्कोर जो है देखने को मिल सकता है अगर वेन्यू की इन्फॉर्मेशन की मैं बात करूँ तो। अब आते हैं अपन स्क्वाड और उनके Playing 11 पे। सबसे पहले मैं आपको स्क्वाड दिखा देता हूँ।
काबुल ईगल्स का। कप्तान जो है काबुल ईगल्स के रहमानुल्लाह गुरबाज हैं। उनके बाद जो है मोहम्मद नबी, अजमतुल्लाह उमरज़ाई, कियास अहमद, नवीन उल हक, शहीदुल्लाह कमल, इब्राहिम ज़ादरान, ज़ियाउर रहमान, खलील गुरबाज, रहमानुल्लाह ज़ादरान, वसीम अकरम, एजाज़ अहमदज़ाई और फिर ये जो है सारे के सारे डोमेस्टिक प्लेयर्स आपको दिख जाएंगे, जिसमें वाहिदुल्लाह अली हैं, इमाल शाहीन हैं, शब्बीर खान आनिफ। तो आप पॉज करके बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले सकते हो और ये स्क्वाड जो है आप सेव करके रख सकते हो। अगर इस टूर्नामेंट में ग्रैंड लीग खेलने वाले हो तो प्लेइंग इलेवन जब मैं डिस्कस करूँगा तो ध्यान से चीज़ें सुनना, ठीक है। तो ये था काबुल ईगल्स का स्क्वाड। अब एक चीज़ आपको बता दूँ कि स्क्वाड ना बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए हैं। जैसे इस साल आईपीएल में बड़ा ड्राफ्ट हुआ था या फिर बड़ा ऑक्शन हुआ था, वैसे ही इस साल इनकी लीग में भी बड़ा ऑक्शन हुआ, तो बहुत सारे बड़े प्लेयर्स इधर से उधर हो गए, ठीक है। हालांकि टीम फॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो पिछले सात में से छः मैचेस जीत के आ रही है काबुल ईगल्स अपने स्फगीज़ा टूर्नामेंट में। आगे चलते हैं, अब इनकी प्लेइंग इलेवन देखें। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ कि लास्ट सीज़न किसने बैटिंग और बॉलिंग से अच्छा किया था इनकी टीम से। तो नूर अली ज़ादरान अब इनके स्क्वाड में है नहीं। रहमानुल्लाह गुरबाज ने सात मैचेस में वन नाइन्टी टू बनाए थे। अजमतुल्लाह उमर उमरज़ाई ने सात मैचेस में वन एटी सेवन। समीउल्लाह शिनवारी अब इनके पास है नहीं, सदीकुल्लाह अटाई इनके पास नहीं है, यूनस नहीं है इनके पास, बहुत सारे प्लेयर्स अब इनके पास नहीं है। बस दो प्लेयर्स है, उमरज़ाई, गुरबाज, उनके रिकॉर्ड्स आपके सामने हैं। बैटिंग से बॉलिंग से दिखाऊं तो तेरह विकेट लिए थे नान गेला खरोटे ने, उसके बाद निजात मसूद ने सात विकेट लिए थे, छः लिए थे ज़िया ने, छः लिए थे उमरज़ाई ने, आ, बाकी सबको चार चार एक एक विकेट मिले थे। आप पॉज करके देख सकते हो, ठीक है। मैं प्लेइंग इलेवन पे आता हूँ। प्लेइंग इलेवन देखो, बैटिंग ऑर्डर हो सकता है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे हो, क्योंकि इनके पास ना कमाल के प्लेयर्स हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, लेकिन बैटिंग सेक्शन में उतनी जो है इनके पास रिसोर्सेज अवेलेबल है नहीं। जो रिसोर्सेज है उनके हिसाब से रहमानुल्लाह गुरबाज और इब्राहिम ज़ादरान ओपन करने चाहिए। दोनों के पास्ट पाँच मैचेस के आप रिकॉर्ड देख सकते हो। गुरबाज एक तैंतीस सात चार सत्रह, नीदरलैंड्स के अगेंस्ट जो सीरीज़ थी उतनी खास रही नहीं थी। इब्राहिम ज़ादरान की बात करूँ तो अभी फोर डे क्रिकेट खेल के आ रहे हैं, जिसमें एक हंड्रेड और एक फिफ्टी प्लस का स्कोर है इब्राहिम ज़ादरान के पास। वन डाउन जो बैटिंग करने आएंगे रहमानुल्लाह ज़ादरान, यंग प्लेयर हैं, अंडर नाइनटीन की टीम के प्लेयर हैं, चौदह चार तैंतीस इनके डिसेंट पाँच स्कोर्स हैं। फिर आते हैं मोहम्मद नबी, इकतीस रन जीरो विकेट, तैंतालीस रन एक विकेट, पंद्रह रन एक विकेट, चौंतीस रन दो विकेट, ये इनके रिसेंट स्कोर्स हैं। अजमतुल्लाह उमरज़ाई ग्यारह run zero wicket zero wicket, नौ रन एक विकेट जीरो विकेट, ये इनके रिसेंट स्कोर्स हैं। तो ये है टॉप पाँच काबुल ईगल्स के, जिसमें हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है रहमानुल्लाह, नबी और उमरज़ाई, ठीक है। इब्राहिम ज़ादरान कोशिश करूँगा कि मैं पिक कर लूँ अगर बंदे आर्मी ड्रैगन्स पहले जो है बैटिंग करती है और काबुल ईगल्स चेज़ करती है तो मैं इब्राहिम ज़ादरान पिक करने की कोशिश करूँगा। आगे चलते हैं, इनका ऑलराउंडर सेक्शन उमरज़ाई के बाद भी कंटिन्यू होता है, जिसमें शहीदुल्लाह कमल हैं। लेफ्टी बैटिंग करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से बॉल डालते हैं, दो रन जीरो विकेट, नब्बे रन जीरो विकेट, उनचालीस रन जीरो विकेट, सड़सठ रन जीरो विकेट और तिहत्तर रन एक विकेट। कमाल के रिकॉर्ड है शहीदुल्लाह कमल, अभी जो फोर डे क्रिकेट चल रही थी उसमें ये परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, ठीक है।
इनका बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे तो इनके पास एक स्पिनर और एक बॉलर बहुत अच्छा है, नवीन उल हक, ठीक है। अभी बहुत सारी लीग्स खेल रहे हैं around the world T twenty leagues, उनमें परफॉर्मेंस देख लो आप, तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट। रिसेंटली ये जो वाइटलिटी ब्लास्ट हुआ था वहाँ खेल के आ रहे हैं, कियास अहमद दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट। तो बॉलिंग डिपार्टमेंट इनका अच्छा है, कियास अहमद, नवीन उल हक, उमर ज़ाई, मोहम्मद नबी। उसके बाद जो डोमेस्टिक के प्लेयर्स है उसमें एक खलील गुरबाज नाम के मीडियम पेसर है, बहुत तगड़ा बॉल डाल रहे हैं। पिछले पाँच मैचेस की अगर मैं सिर्फ बात करूँ तो सत्रह विकेट ये ले चुके हैं पिछले पाँच मैचेस में। ज़ियाउर रहमान जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है, इनका देख लो आप रिकॉर्ड, चार आठ दस तेरह पंद्रह अट्ठारह विकेट ये पिछले पाँच मैचेस में ये ले चुके हैं। अब वसीम अकरम या फिर हसीबुल्ला में से एक खेलेगा। वसीम अकरम वैसे बैट्समैन है, अगर काबुल ईगल्स को एक्स्ट्रा बैट्समैन की ज़रूरत पड़ती है तो वो वसीम अकरम को खिला सकते हैं, क्योंकि आप बैटिंग देखो इनकी तो छः नंबर तक इनके पास बैटिंग है, ठीक है। यूजुअली छः नंबर तक की बैटिंग होती है, लेकिन जिसमें तीन ऑलराउंडर इनके पास मौजूद है, है ना। तो हसीबुल्ला के अगर मैं आपको रिकॉर्ड दिखाऊं, ये भी आपको मीडियम पेस डालते हुए देखते हैं, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो दो एक, ये इनके रिसेंट विकेट्स हैं। तो बॉलिंग से भी हमारे लिए दो मस्ट पिक तो हमारे सामने ही है, कियास अहमद, दूसरे नवीन उल हक। खलील गुरबाज पे मैं रिस्क लूँगा अगर काबुल ईगल्स जो है पहले बॉल डाले, ठीक। ये चीज़ हो गई काबुल ईगल्स के, मैंने आपको प्लेयर्स बता दिए, रिकॉर्ड्स बता दिए। अब आ, अपन चलते हैं बंदे आर्मी ड्रैगन्स की तरफ। तो बंदे आर्मी ड्रैगन्स ने जो स्क्वाड अनाउंस किया उसमें देखोगे कप्तान जो है भैया राशिद खान है, उसके बाद करीम जन्नत है, ठीक है। करीम जन्नत के बाद निजात मसूद है, नूर अहमद इनके पास लेग स्पिनर, ताहिर आदिल, आफ्ताब आलम, आसिफ मुसज़ाई, इकराम अखील जो विकेट कीपर है अंडर नाइनटीन के जो कैप्टन थे, नासिर तोताखील, फिर इमरान मीर, फरमान उल्ला साफ़ी और सिद्दीकुल्ला पाचा, ठीक है। ये इनके बारह प्लेयर्स हैं जो डायमंड और जो आइकन प्लेयर्स डायमंड प्लेयर्स की कैटेगरी में थे और गोल्ड प्लेयर्स की कैटेगरी में थे। अब जो सिल्वर प्लेयर्स की कैटेगरी में है वो इनके डोमेस्टिक प्लेयर्स हैं। आप पॉज करके देख सकते हो, मोहम्मद सरदार इसमें दिख जाएंगे, इरफान उल्ला साफ़ी, सलमान अरबाजी, अब्दुल बाकी, बाकी सारे भी प्लेयर्स हैं, आप पॉज करके देख सकते हो, ठीक है। मैं सीधा इनके टीम फॉर्म की तरफ आता हूँ। तो टीम फॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो बंदे आर्मी ड्रैगन्स ने अपने पिछले सात मैचेस में से चार मैचेस जीती है और तीन हारी है, ठीक है। ये रहा है बंदे आमिर का रॉक। अब बैटिंग से कौन परफॉर्म करता है इनके लिए, तो उस्मान गनी के रिकॉर्ड्स देख लो, सात मैचेस में तीन सौ पचपन रन, ऑलमोस्ट साठ का एवरेज, लेकिन इस साल स्क्वाड में नहीं है। असगर अफगान नहीं है इनके स्क्वाड में। हजरतुल्लाह ज़ज़ाई सात मैचेस एक सौ अस्सी रन, इब्राहिम ज़ादरान सात मैचेस एक सौ ग्यारह रन, नासिर जमाल सात मैचेस नाइन्टी फाइव रन, इकराम अली अखील तीन चार मैचेस खिलाए थे, अट्ठाईस रन इन्होंने बनाए थे। तो ये थे बैटिंग से रिकॉर्ड्स। बॉलिंग से बात करूँ तो वकार सलाम अखील तेरह विकेट, ग्यारह विकेट शरफुद्दीन अशरफ, छः मीर आवेज़ अशरफ और चार लिए थे मोमिन ने, ठीक है, फरहान मोमिन ने। लेकिन बहुत सारे प्लेयर्स तो इसमें से खेल ही नहीं रहे, इनके साथ भी वही दिक्कत है, प्लेयर्स छोड़ के जा चुके हैं। अब इनकी जो प्लेइंग इलेवन हो रही है वो हो रही है करीम जन्नत और इकराम अली खली अली अखील से ओपन करवाने की नौबत जो है इनकी आ चुकी है, ठीक है। हालांकि इनकी जब बैटिंग देखोगे ना मिडल ऑर्डर और उनके रिकॉर्ड्स देखोगे तो सब के सब एक से बढ़ के एक प्लेयर्स हैं, लेकिन इसमें कोई ओपनर नहीं है। अब जो इसमें प्रॉपर ओपनर है एक करीम जन्नत जो इस इस टूर्नामेंट में आपको ओपन करते हुए देखते हैं, चाहे वो पुराने टूर्नामेंट्स आप उठा के देख लो, जन्नत यहाँ पे आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे, ठीक है। एक बार जब प्लेइंग इलेवन आएगी ऑफिशियल तब अपन कंफर्म कर लेंगे।
टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर लूँगा जब ऑफिशियल इलेवन आएगी तो आपको एकदम कंफर्म करके बता दूंगा कि करीम जन्नत जो है ओपन करने वाले हैं या नहीं, ठीक है। तो ये दोनों ओपन करेंगे। करीम जन्नत के रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो। अभी यहाँ से आपको बैटिंग से सिर्फ एक इनिंग में रन दिख रहे हैं, वो रीज़न यह है कि अभी अफगानिस्तान टीम से खेले तो अफगानिस्तान के पास ओपनर्स ऑलरेडी हैं, लेकिन जब ये डोमेस्टिक में ओपन करते हैं तो बहुत रन बनाते हैं, ठीक है। फिर जो नाइनटीन के प्लेयर अंडर नाइनटीन इकराम अली अखील, उनके दो मैचेस में आप रन देख लो, एक में थर्टी नाइन है, एक में नाइन्टी है। उसके बाद आते हैं सेदिकुल्ला पाचा, आप इनके रिकॉर्ड्स देखो 147, 112, 96, 115, ये इस पिछली पांच इनिंग्स में सेदिकुल्ला पाचा ने रन बनाए, राइट ही बैटिंग करते हैं, ठीक है। फिर आते हैं ताहिर आदिल, राइट हैंडेड बैट्समैन है, right arm off spin part time डाल लेते हैं। अब इनके स्कोर्स देखो, बावन रन एक विकेट तीन विकेट, बहत्तर रन एक विकेट, चौंसठ रन एक विकेट, अट्ठारह रन जीरो विकेट। अब बारी आती है आसिफ मुसज़ाई की, ये भी राइट ही बैटिंग है, राइट ही बैटिंग कर लेते हैं और ऑफ स्पिन ये डाल लेते हैं, ठीक है। रिकॉर्ड्स देखो 126, 93, 207, 45 और छप्पन, ठीक है। तो मिडिल ऑर्डर के जितने भी प्लेयर्स हैं सबके रिकॉर्ड उठा के देख लो, सबके सब फॉर्म में, सबके सब टच में है, सबके सब डोमेस्टिक में अच्छा करके आ रहे हैं। तो अब इकराम अली अखील ओपन करेंगे या नहीं, यहाँ पे एक डाउट बनता है, लेकिन इनसे आ, कोई एक्सपी, क्योंकि अब इनको ना जो बाय किया है ना बंदे आर्मी ड्रैगन्स ने, इनको गोल्ड कैटेगरी में बाय किया है। एक्चुअली गोल्ड भी नहीं, शायद इनको आइकन के बाद जो कैटेगरी है सिल्वर कैटेगरी, उसमें बाय किया है। आ, इन्हें बाय किया है प्लेटिनम कैटेगरी में बाय किया भाई। अगर प्लेटिनम कैटेगरी में बाय करके इतना पैसा लगाया है तो मुझे लगता है ओपन करवाएंगे, ठीक है। तो ये है इनके टॉप पाँच जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। टॉप पाँच में से एक करीम जन्नत, दूसरे ताहिर आदिल, तीसरे सेदिकुल्ला पाचा, ठीक है। आसिफ मुसज़ाई मुझे लगता नहीं कि बॉलिंग उतनी मिलेगी इस वजह से, और पाँच नंबर पर बैटिंग करते हैं तो टी ट्वेंटी में उतने आ, हमारे लिए अच्छा नहीं, इससे अच्छा हम सेदिकुल्ला पाचा और ताहिर आदिल की तरफ जाते हैं, साथ में करीम जन्नत, तो हमारी बैटिंग जो है कवर हो जाएगी। फिर आते हैं इनके बॉलर्स की तरफ, ठीक है। बॉलर्स देखोगे तो नूर अहमद इनको छः नंबर पे दिख जाएंगे आपको, चार विकेट, जीरो जीरो, एक विकेट, एक विकेट। नूर अहमद आपको खेलते हुए दिखेंगे। फरमान उल्ला साफ़ी राइट आर्म मीडियम पेसर है, साथ में पिंच हिटिंग करते हैं, चौंसठ रन दो विकेट, उनचास एक विकेट, आठ रन दो विकेट, छप्पन रन तीन विकेट, ये रहमानुल्लाह फरमान उल्ला साफ़ी के रिसेंट रिकॉर्ड्स हैं, ठीक है। राइट आर्म फास्ट मीडियम में बॉलर है। फिर आफ्ताब आलम एक ज़माने में खेला करते थे अफगानिस्तान के लिए, इनके पिछले पांच मैचेस देख लो, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, दो wicket, right arm medium pacer ये बॉलर है। फिर राशिद खान दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, साथ में बैटिंग भी करेंगे और नौ नंबर की जगह जो है ऊपर नूर अहमद के ऊपर बैटिंग करने राशिद खान आएंगे, ठीक है। फिर आते हैं निजात मसूद, एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, ये इनके रिसेंट स्कोर्स है, राइट आर्म फास्ट मीडियम ये बॉलर हैं। फिर आते हैं ग्यारह नंबर पर तोता खील। अब तोता खील की बात करूँ तो ये भी प्रॉपर ऑलराउंडर है, पचहत्तर रन तीन विकेट, अट्ठाईस रन तीन विकेट, उनहत्तर रन दो विकेट, इक्कीस रन एक विकेट और चौदह रन दो विकेट, ठीक है। और लास्ट टूर्नामेंट में भी इन्होंने अच्छे खासे विकेट लिए थे। तो तोता खील के बारे में मेरे को ना बाद में पता चला कि हाँ भाई ये भी स्क्वाड में, इस वजह से मैंने इनको ग्यारह नंबर पर लिखा है। अब ये ग्यारह नंबर पर नहीं आएंगे, ये आएंगे जस्ट आसिफ मुसज़ाई के बाद, यानी कि नूर अहमद को आप ग्यारह नंबर पे समझ लो और तोता खील को आप छः नंबर पे समझ लो। ये इतना सा चेंज है Playing 11 में। इधर से बॉलिंग से जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उनकी बात करूँ तो ऑब्वियसली आपको राशिद खान पिक करना है, निजात मसूद पिक करना है, आप चाहो तो फरमानुल्लाह साफ़ी पर रिस्क ले सकते हो निजात की जगह, या फिर निजात और फरमानुल्लाह दोनों पिक कर लेना अगर बंदे आर्मी ड्रैगन्स जो है पहले बॉल डालता है तो। ये थी दोनों ही साइड के Playing 11, उनके रिसेंट रिकॉर्ड्स, लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स, टीम का कैसा फॉर्म है, सब कुछ। अब थोड़े से हेड टू हेड रिकॉर्ड्स आपको दिखा देता हूँ। टोटल पाँच मैचेस हुए इन दोनों के बीच, तीन जीती है बंदे आर्मी ड्रैगन्स और दो जीती है काबुल ईगल्स, ठीक है। जो बैट्समैन परफॉर्म करते हैं हेड टू हेड में, असगर है नहीं, जावेद है नहीं, समीउल्लाह है नहीं, इमरान जन्नत है नहीं, जज़ाई है नहीं, शहीदुल्लाह है नहीं, जीशन है नहीं, करीम जन्नत इकहत्तर रन, सादिक है नहीं, ये है नहीं, ठीक है। तो सिर्फ एक प्लेयर जो हेड टू हेड से रिकॉर्ड मिल रहा है इकहत्तर रन, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स चेंज हो गए तो रिकॉर्ड उतने रिलेवेंट आपको लगेंगे नहीं। अब जो हेड टू हेड में सबसे ज़्यादा विकेट लेते हैं उसमें सबसे ऊपर आपको निजात मसूद दिख जाएंगे, पाँच विकेट। उनके अलावा करीम जन्नत तीन विकेट, ज़ियाउर रहमान दो विकेट, बाकी कोई आपको दिखेगा नहीं, ठीक है। तो तीन बॉलर्स एक बैट्समैन आपको दिख गए जो हेड टू हेड से परफॉर्म करता है। अब हम अपनी टीम प्रिपेयर कर लेते हैं। मैं अपना इन्वेस्टमेंट जो है इलेवन चैलेंजेस ऐप पे कर रहा हूँ और कल के मैच में ये ऐप, ऐप आपके लिए वरदान साबित हो सकता है। एक मिनट एक्स्ट्रा डेडलाइन देता है ये क्रिकेट के मैचेस में। अब इससे पूछोगे भाई फ़ायदा क्या होगा, देखो अभी अपन को ओपनर्स पता नहीं है, जैसे इकराम अली अखील वाली बात हुई, एक मिनट जब एक्स्ट्रा डेडलाइन हमें पता चलेगी हम तो लाइव एक ओवर देख के अपनी टीम बना लेंगे, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में इलेवन चैलेंजेस ऐप की लिंक है, जिसने डाउनलोड नहीं किया है डाउनलोड कर लो, खेलना स्टार्ट कर दो। कल से एक नया टी टेन का टूर्नामेंट भी स्टार्ट हो रहा है, वहाँ पे भी बहुत काम आता है, ओपनर्स पता नहीं होते हैं किसी को, हमें एक मिनट एक्स्ट्रा मिलता है उसमें पता कर लें तो अल्ट्रा क्लीन स्वीप अपन ईजिली कर लेते हैं, ठीक है। टीम प्रिपेयर करते हैं अभी। रहमानुल्लाह गुरबाज, आदिल मुझे चाहिए, आदिल के साथ सैदुकुल्ला पाचा जो मैंने आपको चीज़ बताई थी उन्हें ले लिया है, और इब्राहिम ज़ादरान अभी मैंने पिक कर लिया, साथ में शहीदुल्लाह कमल, ठीक है। ये मेरे आ, टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हो गए दोनों ही टीम से। ऑलराउंडर सेक्शन पे आऊँगा तो करीम जन्नत मैंने पिक कर लिया है। करीम जन्नत के बाद मोहम्मद नबी हमें पिक करने थे, ये हमारे दो ऑलराउंडर हो गए। बॉलिंग ऑलराउंडर्स के बाद अब हम चलते हैं बॉलिंग सेक्शन पे। तो बॉलिंग सेक्शन पे आप देखोगे कियास अहमद, नवीन उल हक जो हमें दो बॉलर्स पिक करने थे वो हो गए। अब यहाँ से काबुल ईगल्स की तरफ से हमारी बैटिंग भी पिक हो चुकी है, बॉलिंग भी पिक हो, पिक हो चुकी है। ज़ादरान, कमल, गुरबाज और यहाँ से ये तीन बॉलर्स, दो स्पिनर, एक मीडियम पेसर, ठीक है। अब जो हमें बॉलिंग चाहिए बंदे आमिर की तरफ से, उसमें आप देखोगे एक तोता खेल में ले रहा हूँ, जैसा मैंने आपको बताया था बैटिंग के साथ भी कंट्रीब्यूट करके देंगे, तो तोता खेल मेरे लिए रहेंगे। नूर अहमद मेरे लिए रहेंगे दूसरे स्पिनर, क्योंकि सेकंड इनिंग में बॉल डालेगी, क्योंकि अभी मैंने क्या माना है कि काबुल ईगल जो है पहले बॉल डाल रही है, उस आ, को दिमाग में रखते हुए मैंने ये कॉम्बिनेशन बनाया। अब सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को बहुत असिस्टेंस मिलती है, तो दोनों मैंने स्पिनर ले लिए, साथ में एक मीडियम पेसर करीम जन्नत है ही। इधर भी मेरे पास दो मीडियम पेसर है, ए, दो स्पिनर है और एक मीडियम पेसर मेरे पास है, ठीक है। यहाँ से ठीक है, यहाँ से Adil part time off spin डाल सकते हैं, वो हमारे पास है, पाचा हमारे पास है, ठीक है। तो ये है कॉम्बिनेशन। साथ में हमारे पास एक ओपनर भी है करीम जन्नत। तो बहुत बैलेंस मुझे कॉम्बिनेशन लग रहा है ये वाला। अभी देखोगे तो मैंने राशिद लिया नहीं है, राशिद आ, मैंने लिया नहीं है। वो रीज़न ये है कि मुझे अभी राशिद के खेलने पे डाउट है, ठीक है। राशिद खेलेंगे या नहीं उस पर थोड़ा सा डाउट है। अगर राशिद खेलते हैं तो ऑब्वियसली हम उनके लिए टीम में जगह बनाएंगे। अब आप पूछोगे राशिद के खेलने पे डाउट क्यों है, क्योंकि आप अगर उनका इंस्टाग्राम चेक करोगे तो अभी घूम घाम रहे हैं। अगर मन होता है तो खेलेंगे, नहीं होता है तो नहीं खेलेंगे। अगर खेलेंगे तो हम अपने, उन्हें अपनी टीम में एडजस्ट करने की कोशिश कर लेंगे। एडजस्ट कोशिश क्या करें, उन्हें एडजस्ट कर करके लेना पड़ेगा, ठीक है। कैप्टनसी में करीम जन्नत को दे रहा हूँ, वाइस कैप्टनसी में मोहम्मद नबी दे रहा हूँ। बहुत सेफ चॉइसेस हैं ये, आपके पास रिस्की चॉइसेस बहुत सारी हैं। इनफैक्ट अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आपके पास बहुत अच्छा चांस है आदिल पाचा जैसे प्लेयर्स को ट्राई करने का। यहाँ से जो ऑलराउंडर में फरमानुल्लाह साफ़ी थे उन्हें मीडियम पेसर से आपको पिक कर सकते हो, ठीक है। ग्रैंड लीग खेल रहे हो, शहीदुल्लाह कमल है आपके पास, तोता खील जैसे ऑप्शन हैं। तो स्टार्टिंग के मैचेस में ग्रैंड लीग आप बहुत बढ़िया बढ़िया कॉम्बिनेशन बना के लगा सकते हो और जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपके पास हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिख के रखे हैं, वीडियो जाओ वापस रिवर्स गियर में डालो, वीडियो देखो कौन क्या कितना परफॉर्म कर रहा है, टीम का परफॉर्मेंस क्या है, हेड टू हेड में क्या था, लास्ट सीज़न किसने परफॉर्म किया, सारी चीज़ें नोट डाउन करो, अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाओ कि भाई अगर बंदे आमिर पहले बॉल डाल रही है तो साफ़ी को डेथ में विकेट मिलेंगे, आफ्ताब आलम को विकेट्स मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आप कॉम्बिनेशन बनाओ। ग्रैंड लीग वगैरह जीतनी है तो मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे ही नहीं जीती जाती है ग्रैंड लीग, ठीक है। तो अभी तो मेरा ये कॉम्बिनेशन है स्मॉल लीग के लिए। बाकी जो भी फाइनल टीम होगी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो अगर आप नहीं पहुँचे हो टेलीग्राम चैनल पर अब तक, पहुँच जाओ। मैं मिलूंगा आपके साथ टेलीग्राम चैनल पे फाइनल टीम्स लेके। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.